एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं barbiturate poisoning के बारे में। सबसे पहले डिस्कस करेंगे इसके कॉज, सेकंड पॉइंट पर हम डिस्कस करेंगे sign and symptoms, third point पर बात करेंगे हम इसके Treatment के बारे में। तो हम सबसे पहले देखते हैं इसके कॉज क्या क्या होते हैं। ये यह उन पेशेंट में ज़्यादातर होता है जो कि एपिलेप्सी की ड्रग रेगुलर लेते हैं और किसी कारण से वो गलती से इसकी ड्रग की मात्रा ज़्यादा ले लेते हैं। अब बात करते हैं हम इसके साइन एंड Symptoms के बारे में। पेशेंट में आपको क्या क्या मिलेगा? स्किन का ठंडा हो जाना, पल्स का या तो तेज़ हो जाना या फिर धीरे हो जाना, सेलो ब्रीथिंग, उथले ढंग से ब्रीथ करना, प्यूपिल डायलेट हो जा हो जाती हैं, साइनोसिस हो जाता है, ऑक्सीजन की कमी से शरीर नीला पड़ता है, रीनल फेलियर यानी किडनी फेल हो सकती है, शीन स्ट्रोक रेस्पिरेशन हो सकता है पेशेंट में। अब बात करते हैं हम इसके Treatment के बारे में। तो पेशेंट को राइल ट्यूब की सहायता से गैस्ट्रिक लैवाज करना चाहिए दो से चार लीटर एन एस से। उसके बाद पेशेंट को activated charcoal की टैबलेट देनी चाहिए। थर्ड पॉइंट पे देखते हैं हम पेशेंट का रेस्पिरेशन मेंटेन कर, करना चाहिए। फोर्थ पॉइंट पर इंजेक्शन मैनिटोल बीस परसेंट आई वी से साढ़े तीन सौ एम एल अथवा सात एम एल पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से देना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट पर देखते हैं हम डी एन एस में injection K C L ten M L मिलाकर आई वी देना चाहिए। D N S three three to four तक लगाई जा सकती हैं अकॉर्डिंग टू पेशेंट कंडीशन। अब बात करते हैं हम इसके सिक्स सिक्स पॉइंट के बारे में। तो पेशेंट को इंजेक्शन लासिक्स फ्रूसेमाइड आवश्यकता के अनुसार देना चाहिए, जो कि हम डायूरेसिस कराने के लिए करते हैं। सेवन पॉइंट पर देखते हैं हम पेशेंट को आवश्यकता होने पर ऑक्सीजन प्रोवाइड करनी चाहिए। अगर ऑक्सीजन लेवल कम है पेशेंट का तो ऑक्सीजन देनी चाहिए, और, और अगर पेशेंट को कोई और दिक्कत होती है तो पेशेंट को सिम्टोमेटिक Treatment देना चाहिए।